हेलो, MISHRA CLASSES की तरफ से सभी को नमस्कार। और आशा करते हैं सभी लोग होंगे, जितने भी नीट के स्टूडेंट हैं, जो भी नीट के एग्ज़ाम दिए हैं। रिजल्ट तो कम से कम 10-15 दिन बाद आएगा, लेकिन तब तक आप अपनी तैयारी कर लें। और हम तो चाहेंगे एक टीचर होने के नाते सभी का सिलेक्शन हो जाए। तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है नीट की काउंसलिंग और एडमिशन के समय, वो डॉक्यूमेंट आप ज़रूर तैयार कर लें। अगर आप तैयार नहीं करते हैं तो एडमिशन के समय आपको परेशानी होगी। वो कौन-कौन से 14 डॉक्यूमेंट हैं जिनको तैयार करना है, इसेंशियल है, इनके बगैर आपका एडमिशन रुक जाएगा। इसलिए अभी अपने पास टाइम है, इस टाइम में जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट हैं वो कंप्लीट कर लें। तो देखते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट 14 की रिक्वायरमेंट होती है। पहला नीट का स्कोर कार्ड, दूसरा नीट का एडमिट कार्ड। अगर नीट का एडमिट कार्ड आपसे गुम गया है तो अभी नेट पर अवेलेबल है, आप निकाल लीजिए। तीसरा टेंथ ट्वेल्थ मार्कशीट और सर्टिफिकेट जो स्कूल से मिलेगा, और चौथा डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये स्टेट में एडमिशन के लिए बहुत ज़रूरी है और ऑल इंडिया से अगर जो आपका एडमिशन होता है तो ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट पांचवा, अगर ड्रॉप आपने लिया है तो गैप सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी है, और अगर ट्वेल्थ के साथ में सिलेक्शन हो रहा है तो गैप सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट छठी, आपकी कैटेगरी कौन सी है उसका सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लीजिए। आप एससी से हैं या एसटी से हैं या ओबीसी से हैं या ईडब्ल्यूएस से हैं, अगर कोई भी आपके पास कैटेगरी है तो आप ज़रूर सर्टिफिकेट बनवाएं। और नेक्स्ट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, ये पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो कम से कम आपको 60 या 70 बनवाने होंगे, क्योंकि उस समय बहुत सारे लगते हैं, और कम से कम 60 फ़ोटो ज़रूर बनवा लें पासपोर्ट साइज़ के। हम तो कहेंगे 70 बनवा लीजिए।
दस पंद्रह, दस एक्सेस हो जाएंगे, वो रखे रहेंगे। वो इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि मेरी बेटी खुद MBBS कर रही है। एडमिशन के समय करीब 50 पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो लगे थे, तो आप 60 या 70 खिंचवा लीजिए, जिससे आपको कोई परेशानी न हो। नेक्स्ट क्या है, बर्थ सर्टिफिकेट अगर नहीं है तो आप बनवा लीजिए। ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट स्कूल से मिल जाएगा। अलॉटमेंट लेटर, रिजल्ट आएगा और काउंसलिंग जब शुरू होगी तब आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्या है, करेक्टर सर्टिफिकेट स्कूल से मिलेगा। माइग्रेशन सर्टिफिकेट स्कूल से मिलेगा। आधार कार्ड आपका बना ही होगा, नहीं बना है तो तुरंत बनवाइए। और फीस एंड डिमांड ड्राफ्ट, ये 14 डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है एडमिशन के लिए MBBS में। अगर इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास इनकम्प्लीट है तो अभी आपके पास समय है, आप तुरंत बनवा लीजिए, जैसे एडमिशन के समय कोई भी परेशानी आपको उठानी ना पड़े। तो अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर कर लीजिए। और सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।